Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार, आपका b news पर स्वागत है। आज देवरिया में 14 अप्रैल भीमराव अंबेडकर की जयंती पूरे धूमधाम से मनाई जा रही है। देवरिया अंबेडकर नगर भीखमपुर रोड से भीमराव अंबेडकर जी की 127वां जयंती का जुलूस निकाला जा रहा है, जिसे देवरिया के पूरे शहर में घुमाया जाएगा। डीजे के साथ हाथी घोड़े भी साथ घूमेंगे। आइए विस्तार से जानते हैं। आज चौदह अप्रैल है, यानी देश के संविधान निर्माता और भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती। आज की राजनीति में भीमराव अंबेडकर ही एकमात्र ऐसे नायक हैं, जिन्हें सभी राजनीतिक दलों में उन्हें अपना बनाने की होड़ लगी है। यह बात सही है कि अंबेडकर को दलितों का मसीहा माना जाता है, मगर यह भी उतना ही सही है कि उन्होंने ताउम्र सिर्फ दलितों की ही नहीं, बल्कि समाज के सभी शोषित वंचित वर्गों के अधिकारों की बात की। उनके विचार ऐसे रहे हैं जिसे न तो दलित राजनीति करने वाली पार्टियां खारिज कर पाई है और न ही सवर्णों की राजनीति करने वाली पार्टियां। भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के महू नामक एक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम रामजी मालोजी सकपाल था। इनके पिता ब्रिटिश भारतीय सेना में काम करते थे। ये अपने माता-पिता की चौदहवीं संतान थे। ये महार जाति से ताल्लुक रखते थे, जिसे हिंदू धर्म में अछूत माना जाता था। दरअसल घर की आर्थिक स्थिति अच्छी न होने के कारण इनका पालन पोषण बड़ी मुश्किल से हो पाया। इन परिस्थितियों में ये तीन भाई बलराम, आनंदराव और भीमराव तथा दो बहनें मंजुला और तुलसा ही जीवित बच सके। सभी भाई बहनों में सिर्फ इन्हें ही उच्च शिक्षा मिल सकी। ऐसा कहा जाता है कि हिंदू धर्म में व्याप्त चतुष्वर्णीय जाति व्यवस्था के कारण इन्हें जीवन भर छुआछूत का सामना करना पड़ा। स्कूल के सबसे मेधावी छात्रों में गिने जाने के बावजूद इन्हें पानी का गिलास छूने का अधिकार नहीं था। बाद में इन्होंने हिंदू धर्म की कुरीतियों को समाप्त करने का जिंदगी भर प्रयास किया। हालांकि कुछ जानकार यह भी कहते हैं कि जब इन्हें लगा कि ये हिंदू धर्म से कुरीतियों को नहीं मिटा पाएंगे, तब 14 अक्टूबर 1956 में अपने लाखों समर्थकों सहित बौद्ध धर्म अपना लिया।